Options for tomorrow आप सब लोग बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से good morning option chain analysis video में। वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। और फिलहाल मार्केट में एक बड़ा गैप डाउन दिखाई दिया, जो कल हमें इतना बड़ा सेलिंग प्रेशर दिखाई दिया था वनडे के चार्ट में, हमने NIFTY में भी देखा, BANK NIFTY में भी देखा, और उसी के चलते कंटिन्यूएशन गैप डाउन नीचे की तरफ दिखाई दिया। बट NIFTY फिलहाल कहीं ना कहीं कल हमने वनडे के चार्ट में बात भी की थी कि 19,250 एंड 350 ये एक सपोर्ट जोन है, वनडे के चार्ट पर हमने देखा था NIFTY के लिए। और फिलहाल मार्केट कहीं ना कहीं वहां पर एक सपोर्ट लेने की कोशिश भी कर रहा है और 260 तक कहीं मार्केट ने एक ड्रॉप लिया गैप डाउन के बाद, और अभी मार्केट एक थोड़ा सा मूवमेंट लेने की कोशिश कर रहा है। आरएसआई थोड़ा सा रिकवरी करने की कोशिश कर रहा है। अभी हमें <coughs> देखना यह है कि क्या ये आरएसआई 40 की जगह सपोर्ट लेकर ऊपर की तरफ मूव करता है, तो शायद हमें ये गैप एटलीस्ट फिल होता हुआ शायद हमें दिखाई दे। कल मार्केट ने बहुत अच्छी तरीके से गैप फिल किया, जो गैप अप लिया था और उसको दोबारा फिल करते हुए नजर आई। साथ के साथ BANK NIFTY को एक बार देखें तो BANK NIFTY में भी कुछ इस तरीके के सिनेरियोस दिखाई दिए हैं। <coughs> 44,150 तक के लेवल्स तक कहीं ना कहीं मार्केट पहुंचता हुआ नजर आया। कल हमने बात की थी अगर मार्केट हमें 44,200 के आसपास कहीं मूव करती है, 300 के आसपास मूव करती है, तो कहीं ना कहीं शायद हमें 44,500 का रेजिस्टेंस हमें Option Chain में दिखाई देना चाहिए, और साथ के साथ 44,000 का हमें कहीं ना कहीं एक सपोर्ट दिखाई देना चाहिए। तो लेट्स चेक Option Chain में चलते हैं, एक बार क्लियर करते हैं किस तरीके की क्या चीज़ें दिखाई दे रही हैं। सबसे पहले NIFTY का Option Chain देख लेते हैं एक बार कि क्या ये गैप फिल होगा नहीं होगा। एक बार मैं इसे रिफ्रेश कर लेता हूं। फिलहाल NIFTY का जो Option Chain है वो कहीं ना कहीं एक बड़े नंबर्स हमें ऊपर की तरफ बहुत दिखा रहा है, मींस रेजिस्टेंस काफी लंबे दिखा रहे हैं हमें। हम बात करें 19,500 की, एक बहुत अच्छा रेजिस्टेंस है 19,500, एक राउंड नंबर भी है और एक अच्छा रेजिस्टेंस की तरह हमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है। विद 36,000 का चेंज इन वाई है, नए राइटर्स जो आज ऐड हो रहे हैं कॉल साइड जो उसको रेजिस्टेंस बनाना चाहते हैं, उससे भी अच्छा एक चेंज इन वाई बीच में हमें दिखाई दे रहा है 19,400 पर, मीन्स 19,400 भी एक बहुत अच्छा रेजिस्टेंस है। और तो ये हमारा रेजिस्टेंस 1 है, ये हमारा रेजिस्टेंस 2 है। साथ साथ एक बार 19,350 को अगर हम गौर करें तो कहीं ना कहीं 46,000 का चेंज इन वाई है, जो कि एक अच्छा नंबर है, काफ़ी अच्छा नंबर है as compared to put writing, यहाँ पे सिर्फ 8,000 की राइटिंग हो रही है। तो 19,400 भी एक 350 भी कहीं ना कहीं एक रेजिस्टेंस की तरह नजर आ रहा है। 19,300 जो मिड जोन है वहां पर अगर हम देखें तो फिलहाल 1,05,000 का चेंज इन वाई है। मीन्स बहुत सारे नए कॉल राइटर्स आज ऐड हुए हैं जो यहाँ पर 19,300 को रेजिस्टेंस बनाना चाहते हैं। लेकिन साथ के साथ 85,000 कहीं ना कहीं पुट राइटर्स भी हैं जो चाहते हैं कि मार्केट 19,300 के ऊपर रहे। फिलहाल जो कॉल राइटर्स हैं वो ज़्यादा हैं 19,300 पर, तो कहीं ना कहीं 19,300 एक रेजिस्टेंस की तौर पर हमें नज़र आ रहा है। और 19,300 का लेवल अगर हम मार्क करें तो फिलहाल ये लेवल है 19,300 का लेवल, और अगर कॉल राइटर और पुट राइटर्स लगभग सिमिलर नज़र आ रहे हैं तो कहीं ना कहीं शायद आपको इसी तरीके से कुछ अभी मूवमेंट देखने को मिल सकते हैं। और <coughs> 19,300 पर ही हमें ज़्यादा से ज़्यादा नंबर्स, जो बड़े नंबर्स बोल रहे हैं, कई बड़े नंबर्स वो दिखाई दे रहे हैं। 19,400 is a good resistance, 19,350 भी एक रेजिस्टेंस कहीं ना कहीं नजर आ रहा है। और 19,350 अगर एक रेजिस्टेंस दिख रहा है, साथ के साथ 19,300 भी एक रेजिस्टेंस दिख रहा है छोटा मोटा, तो कहीं ना कहीं अभी मार्केट का ये एक रेजिस्टेंस जोन ही है। अगर हम इसको कंसीडर करें 350 और 300, ये एक रेजिस्टेंस जोन ही है NIFTY के लिए। आप सपोर्ट जोन ढूंढने की कोशिश करें अगर फिलहाल ऑप्शन चेन के हिसाब से, तो NIFTY के लिए सपोर्ट जोन कहीं ना कहीं 19,200 के आसपास अगर हम जाएं तब जाके कहीं ना कहीं एक अच्छे नंबर्स हमें दिखाई दे रहे हैं। 37,000, 38,000 का चेंज इन हुआ, 1,21,000 का ओपन इंटरेस्ट है और बहुत सारे लोग यहाँ तक बैठे हुए हैं 19,100, 19,150, 19,200, तो सपोर्ट्स काफ़ी नीचे हैं। इवन 19,000 पर 25,000 लोग चेंज इन में बैठे। तो ये क्या कर रहे हैं जो लोग बहुत दूर बैठे, ये ग्लोबली बहुत दूर का, तो फिलहाल मार्केट का जो सेंटीमेंट है वो थोड़ा सा नेगेटिव है क्योंकि मार्केट अभी कहाँ है, एक रेजिस्टेंस जोन में है, ये ध्यान रखिएगा। और सपोर्ट जोन कहीं ना कहीं 200 के आसपास है, तो ये एक लेवल है और 240 का एक लेवल है, 250 का, 160 का कहीं ना कहीं एक लेवल है। तो फिलहाल मार्केट आरएसआई भी सिक्स फोर्टी के नीचे है, जब तक 40 के नीचे है मार्केट एक डाउन ट्रेंड में है, ध्यान रखिएगा। BANK NIFTY को एक बार देखते हैं, BANK NIFTY का ऑप्शन चेन देख लेते हैं एक बार। कुछ लेवल्स अगर हम ड्रॉ करने की कोशिश करें BANK NIFTY में, वैसे 5 मिनट्स के लेवल मैंने आप सभी लोगों को टेलीग्राम पर दे दिए हैं, आप सभी लोगों को शायद मिल गए होंगे, और उसके बदले में आप वीडियो को लाइक ज़रूर कर सकते हैं अगर आप चाहें, आपका मन करे तो। फिलहाल कुछ इंपॉर्टेंट लेवल साफ साफ जो दिखाई दे रहे हैं वो मैं मार्क कर दे रहा हूँ। 42,300 मिड जोन पे कहीं ना कहीं मार्केट मूव कर रहा है। तो चलिए ऑप्शन चेन देखते हैं एक बार BANK NIFTY का। 44,300 कहीं ना कहीं एक इंपॉर्टेंट लेवल जहां पर 1,21,000 का चेंज इन हुआ। सेम जैसे उधर हम देख रहे हैं 19,300 पे <coughs> वैसे ही हमें यहाँ पर 44,300 पे नंबर्स दिख रहे हैं, 1,27,000। कहीं ना कहीं थोड़ा सा यहाँ पर मतलब बहुत टाइट जोन है, कोई थोड़ा या मतलब कोई बड़ा डिफरेंस नहीं है, क्योंकि 1,21,000, 22,000 change in Y call writing में है, 1,27,000 change in Y put writing में, मतलब लगभग नंबर्स लगभग सिमिलर है। 44,300 being a tight zone, range bound रहेगा क्योंकि मिड जोन भी है, ये आपको समझना चाहिए। किसका मिड जोन है, 44,000 का और 44,500 का। तो जब मिड जोन है कहीं ना कहीं थोड़ा सा खींचातानी होगी। अब हमें क्या करना चाहिए इस हिसाब से, अगर हमें 44,000 हम देख रहे हैं कि एक अच्छा सपोर्ट है, 44,000 का एक अच्छा सपोर्ट हमें दिखाई दे रहा है और साथ के साथ रेजिस्टेंस हमें दिखाई दे रहा है 44,500 का, तो कहीं ना कहीं हमें या तो सपोर्ट जोन में या फिर रेजिस्टेंस जोन में आने का थोड़ा सा BANK NIFTY का इंतजार करना चाहिए। और हमेशा की तरह मिड जोन में हम कोशिश करें कि अवॉइड करें ट्रेड करने के लिए। तो अभी फिलहाल 44,000 के जो लेवल्स हैं, जो ये लेवल है, ये कहीं ना कहीं एक सपोर्ट जोन है। तो अगर मार्केट यहाँ पर कहीं आती है तो हम कोशिश करें ट्रेड अपॉर्चुनिटी ढूंढने के लिए कॉल में, और forty five thou-, 44,500 इस रेंज में कहीं मार्केट जाता है तो हम कोशिश करें कोई अपॉर्चुनिटी ढूंढने के लिए पुट में। अनटिल अनलेस ये हम वेट करें, कोई जल्दबाजी नहीं है, मिड में है। अभी आप यहाँ पर अगर कॉल में एंट्री ले भी लेते हैं और तो कॉल में एंट्री लेंगे तो आपका स्टॉप लॉस इतना बड़ा कहीं ना कहीं हो जाएगा, तो बड़ा स्टॉप लॉस रखने से कोई फ़ायदा नहीं। अगर पुट में एंट्री ले लेते हैं तो इतना बड़ा स्टॉप लॉस आपको कहीं ना कहीं लेकर चलना पड़ेगा, क्योंकि पुट यहाँ हमारा मार्केट यहाँ तक जा सकती है और उसके बाद यहाँ से एक रेजिस्टेंस की तरह काम कर सकती है। तो इससे अच्छा कि वेट करके हमारे रेंज में ही आ जाए, जो रेंज हमने देखा Option Chain में उस रेंज में आ जाए तो ज़्यादा बेटर है। यहाँ पर अगर हम कॉल में एंट्री लेते हैं और ये सपोर्ट रहता है तो आपका स्टॉप लॉस बहुत छोटा सा रहेगा और टारगेट बहुत बड़ा रहेगा। तो फिलहाल अभी तो मार्केट ने खैर डे हाई और डे लो ही ब्रेक नहीं किया है, थोड़ा सा वेट करें, <coughs> अच्छे अपॉर्चुनिटी का वेट करें। और तो एक बार समराइज कर लेते हैं, NIFTY में हमें जो, अ, सपोर्ट और रेजिस्टेंस दिखाई दिए हैं वो सपोर्ट दिखाई दिए हैं 219,200 के आसपास, 250 ये हमारा सपोर्ट जोन नज़र आ रहा है NIFTY में। रेजिस्टेंस जोन हमें 380 400 के आसपास रेजिस्टेंस नज़र आ रहा है और अभी मार्केट मिड में है, तो किसी एक साइड जाने के लिए हम थोड़ा सा वेट करेंगे। डे हाई डे लो हमारा ब्रेक नहीं हुआ है। इसी के साथ BANK NIFTY में जो हमने देखा Option Chain में, उस हिसाब से हमने क्या देखा है कि 44,500 के आसपास जो ये लेवल है, कहीं ना कहीं ये हमारे लिए एक रेजिस्टेंस लेवल है BANK NIFTY के लिए, और सपोर्ट जो लेवल है वो कहीं ना कहीं ये लेवल हमारे लिए एक सपोर्ट लेवल है 44,000, 43,950 के आसपास ये सपोर्ट लेवल है। तो वेट करें, मार्केट को थोड़ा इस रेंज में किसी सपोर्ट या रेजिस्टेंस रेंज में आने दें और उसके बाद कोई डिसीजन ले, आप काफ़ी सेफ ट्रेड्स करने की कोशिश करें। फिलहाल जिन लोगों ने भी कॉम्बो कोर्स ज्वाइन कर लिया बहुत अच्छी बात है, जिन्होंने अभी तक कॉम्बो कोर्स नहीं ज्वाइन किया है ज्वाइन कर सकते हैं वेबसाइट पे जाके टू ट्रिपल नाइन में आप पूरा कोर्स डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत सारे लोगों ने कर रखा है, बहुत सारे लोग इसका काफ़ी यूज़ कर रहे हैं और अच्छी तरीके से ट्रेड करने के।
लिए मार्केट को एनालाइज करना सीख रहे हैं। आप भी चाहें तो कर सकते हैं, वेबसाइट पर विजिट करके, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। कोई भी प्रॉब्लम होती है कोर्स को डाउनलोड करने में तो फिर आप मुझे इस नंबर पर व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं seven zero one one two nine two nine six three. और जो ऑप्शन चेन पर एक लाइव क्लास रखी है उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप जाके रजिस्टर कर सकते हैं। Thank you very much guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.